प्रकार लेनी है और यदि कोई आम जन भी इसको लेना चाहे तो वो इसके लिए कलेक्ट्री में बात कर ले, उनको ये उपलब्ध हो जाएंगी। <clears throat> अभी हमने सत्तर हजार ऐसी छोटी medicine जो होम्योपैथी की बनाई है और बीस हजार पैकेट्स इसके हम निःशुल्क वितरण कर रहे हैं। और सबसे पहला हमारा लक्ष्य है जो माइग्रेंट लेबरर्स आ रहे हैं, बाहर से जो लोग आ रहे हैं, उनको ये देना ताकि भीलवाड़ा की जनता प्रिवेंट हो सके और यदि वे भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अगर कहीं थोड़ा बहुत उनमें ऐसे चांसेस हैं तो इसको खाने से उनकी इम्यूनिटी बढ़े और वो संक्रमित मुक्त हो जाए और लोगों को भी संक्रमित आगे ना कर सकें।
उपनिदेशक आयुर्वेद विभाग भीलवाड़ा, आप सभी से जो इस समय अपने देश में महामारी चल रही है उसके लिए बचाव एवं इम्यूनिटी पावर के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए एक चूर्ण का, पहले तो आपने सुना होगा पिलाते थे हम काढ़ा, लेकिन अब इस समय विभाग द्वारा चूरू से हमें चूर्ण प्राप्त हुआ है। उससे हमें जो सीरियस भी हैं उनके लिए और जो सामान्य हैं उनके लिए भी, जो सामान्य हैं उनको दो समय और जो सीरियस गंभीर हैं उनको चार समय इस चूर्ण को शहद, गर्म पानी, दूध, चाय किसी के भी साथ सुबह शाम ले सकते हैं भूखे पेट। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी और जिनको लक्षण, सामान्य लक्षण जो दिखाई दे रहे हैं वो लक्षण भी समाप्त होंगे और पॉजिटिव केस नहीं होंगे।
Ghanshyam Singh Chundawat, nodal officer Bhilwara. ये homeopathic medicine है जो अपनी इम्यूनिटी, इम्यूनो बूस्टर नाम से है, इम्यूनिटी जो है डेवलप करती है। और इसका डोज सुबह खाली पेट चार ग्लोब्यूल्स लेने हैं, जीभ साफ होनी चाहिए, टंग पे चार ग्लोब्यूल्स डालनी है। फिर रात को सोते टाइम खाना खाने के एक घंटे बाद में चार गोली और चूसनी है। इसके केवल दो दिन ही लेनी है, चार डोज है। सुबह चार गोली, शाम रात को सोते टाइम चार गोली, ऐसे करके एक दिन और दूसरे दिन भी सुबह खाली पेट चार गोली, शाम को चार गोली। इस medicine का ये रोल प्ले होता है कि अपनी इम्यूनिटी को थोड़ा राइज करती है। कहते हैं कि homeopathy treat the patient not the disease. ये पेशेंट को ठीक करती है, बीमारी कैसी भी हो, अंदर की इम्यूनिटी जब डेवलप हो जाती है, इम्यूनिटी बढ़ जाती है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं। हर पेशेंट पे जो है ये डायनेमिक medicine है, अच्छा रोल प्ले करती है। और जहाँ जहाँ ये medicine दी है तो इसके रिजल्ट जो है अच्छे आए हैं, तो और लेने में भी आसानी होती है। चार ग्लोबुल्स छोटा बच्चा भी ले सकता है, बुजुर्ग भी ले सकता है, यानी सारी पॉपुलेशन आराम से ले सकती है इस medicine को। कहीं कोई दिक्कत नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेने में आसानी है, डोज भी कम है। चार गोली एक बार मैं फिर समझा देता हूँ। ये जो हमारा किट दिया है उसमें सुबह चार गोली लेनी है, खाली पेट उठते ही टंग जीभ साफ होनी चाहिए, चार गोली चूसनी है। फिर रात को सोते टाइम खाना खाने के एक घंटे बाद चार गोली लेके चूस के सोने के टाइम जो है उस दौरान लेनी है। तो एक दिन हो गई, फिर दूसरे दिन भी यही डोज रहेगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आराम से।
जी मैम।
मैं doctor Neha Manas Gupta homeopathy department से भीलवाड़ा से हूँ। एक दवाई आई है होम्योपैथी की जो कि एक प्रिवेंशन है कोरोना से लड़ने का। अब तक कोई भी दवाई नहीं आई थी जो कोरोना के लिए प्रिवेंटिव हो। ये आई है, अप्रूव्ड हुई है, ईरान के डॉक्टर्स ने अप्रूव की थी, इसके डॉक्यूमेंटेशन अप्रूव्ड हुए। उसके बाद इंडिया में डॉक्टर राजेंद्रन करके बॉम्बे में है, उन्होंने दिया, सारा पॉजिटिव आया। उसके बाद ऑल ओवर इंडिया ये दवाई बिकने लगी as a prevention cause and as a immunity booster. The first medicine ever to fight against corona as a preventive medicine. Otherwise all other things are immunity boosters और एनीथिंग। तो मेरे आपसे सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज आप ये दवाई लें, डोसेज कम है, डायनामिक medicine है, ये लेंगे कोरोना आपको नहीं होगा, इसका प्रिवेंशन है। उसके अलावा आप कुछ भी खाते हैं पीते हैं, स्वस्थ जीवन जिए, आप अच्छा ड्राई फ्रूट भिगो के सुबह खाएं। इसके अलावा कोई भी अफवाहों पे न जाएं, कोई गलत चीज का सेवन न करें, जैसे क्लोरोक्विनोलाइन करके जो एलोपैथिक medicine है, इन सब का मेटाबॉलिज्म लीवर पे होता है। तो एज अ प्रिवेंशन एलोपैथी में ये दवाई दी जा रही है। तो मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज न लें, उसका मेटाबॉलिज्म लीवर पे होता है और काफी खतरनाक आगे के बाद सिम्टम्स है। आप ये होम्योपैथी की दवाई लीजिए, इससे प्रिवेंशन भी है और आने वाले टाइम में वो एज अ ट्रीटमेंट भी काम करेगा। इसकी डोसेज की हम जब इसका पोटेंसी बढ़ाएंगे तो एज अ प्रिवेंशन के साथ साथ वो ट्रीटमेंट भी है और इसका ट्रीटमेंट एलोपैथी ट्रीटमेंट से ज्यादा अच्छा है और ज्यादा सही है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, मरीज को इतना गंदी तरीके से आइसोलेशन नहीं होता जिस तरीके से और जगह ट्रीटमेंट है।
Stay updated always with Bhilwara Lokvani news app. हम लाते हैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए हर दिन। कभी भी कहीं भी देखें ताज़ा खबरें आपके मोबाइल पर। देखें न्यूज़ वीडियोस किसी भी टाइम। हमारे साथ जुड़े रहे और डाउनलोड करें Bhilwara Lokvani app, available on Play Store. Download now. और सब्सक्राइब करना ना भूलें आपका अपना भीलवाड़ा लोकवाणी यूट्यूब चैनल।